हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। न्यू किचन टिप्स के साथ आ गए फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। बहुत ही अनोखी अनोखी tips लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, जो कि डेली लाइफ में काम आएगा और मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाएगा। तो घर और kitchen के काम तो सभी लोग करते हैं, वही काम tips एंड ट्रिक से किया जाए तो काम तो आसान हो ही जाता है, उसके साथ साथ आपकी पैसे की भी बचत हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। मैं शिवानी आप लोग को स्वागत करती हूँ अपने वीडियो में। मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी कर दें। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लिए हैं एक कटोरी और इसमें हमें डालना है नारियल का तेल। आप सोच रहे होंगे कि नारियल का तेल क्यों डाले हैं, तो फ्रेंड्स हाँ, बहुत ही बढ़िया ये tips है, क्योंकि जिनको प्रॉब्लम है ना उनको तो चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा, ना तो दवाई का ज़रूरत होगा ना तो कुछ होगा। तो यहाँ पे करना क्या है, नारियल का तेल लिए हैं तो आपके घर में कोई सा भी नारियल का तेल हो आप वो ले सकते हैं, पैरासूट हो या निहार हो, जो भी हो, बट नारियल का तेल ही लेना ज़रूरी है। और यहाँ पे जैसे कि एक चम्मच के लगभग लिए हैं, ज़्यादा नहीं लेना है। और फिर इसमें हल्दी डालना है, ठीक है। हल्दी डालकर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स कभी-कभी हमारे हाथ पैर में क्या होता है ना कि इस तरीके से आप कभी-कभी हमारे हाथ पैर में इस तरीके से पानी लग जाते हैं, रिएक्शन हो जाता है। जैसे बरसात का टाइम है तो बहुत जल्दी आप कितने लोग को देखे होंगे कि हाथ में भी इस तरीके से पानी लग जाता है और वो दवाई यूज करते हैं, लगाते हैं, फिर भी ठीक नहीं होता है। और पैर की जो उंगलियां होता है उसमें भी इस तरीके से हो जाता है, जो कि बहुत दर्द करता है। तो आप इसको यूज करते हैं ना रात में सोने के टाइम में, तो ये बहुत ही जल्दी आपको एक दो दिन में ही आपको असर दिखाना शुरू कर देता है और ये बहुत जल्दी ठीक भी हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये tips आप लोग को कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं प्लीज़ आप लोग ज़रूर बताना। चलिए तो अगला tips देख लेती हूँ। इस तरीके से जैसे कि इस तरीके से घर में तो बोतल पड़ा हुआ रहता ही है हमारे कोल्ड ड्रिंक का, तो हम उसे फेंक देते हैं। तो इसको बहुत ही बढ़िया यूज कर कर आज हम आप लोग को दिखाएंगे फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया इससे यूज होता है। तो इसे हमें दो चीज़ में यूज करना है। तो ये पार्ट को तो हमें पहले रख लेना है और थोड़ा सा बीच का हिस्सा काट कर, क्योंकि ये जो है ना इसको भी हम फेंकेंगे नहीं, ये भी बहुत ही काम का है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले काट लेती हूँ बीच का हिस्सा, उसके बाद ये जो है ना बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। तो इसे हमें कबाड़ समझकर फेंक देते हैं, बट ये हमें मालूम नहीं होता है कि हम इसे यूज में किस तरीके से लिया जाए। तो चलिए फ्रेंड्स आज के बाद से आप ये बोतल फेंकेंगे भी नहीं। तो देखिए हमें करना क्या है, ये पीछे का जो हिस्सा है इसमें थोड़ा सा हमें हॉल कर लेना है, ठीक है, कोई चीज़ गर्म कर कर, और फिर एक ऊपर में भी करना है। इस तरीके से एक लेना है बांधने के लिए, कोई कोई सा भी इस तरीके से सुई में मोटा सा धागा ले लेना है। इस धागे को इस तरीके से अच्छे से हमें इस तरीके से कर देना है। और देखिए फ्रेंड्स कितनी आसानी से हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स ये जो है ना कहाँ पे इसे हमें यूज करना है, इसको हमें जैसे कि kitchen के सिंक एरिया होता है ना, वहीं पे हमें इसको रखना है। इसमें हमें रखना क्या है तो चलिए अभी हम आप लोग को दिखाती हूँ। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम सिंक के पास हमारे हुक है तो उसके पास हम इसको इस तरीके से टांग देते हैं। तो क्या होता है ना कि जैसे हमारे सिंक में जूठे सकरी ये सब जैसे बना हुआ खाना जो है वो थोड़ा थोड़ा बर्तन में रहता है तो वो सिंक में जाता है, तो इसलिए ब्लॉक हो जाता है पाइप सिंक का। तो इस तरीके से हम यदि ऊपर में रखते हैं तो ये सारा खाना इसी में रहेगा और फिर बाहर जाकर फेंक दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बल्ब से लेकर है, जैसे कि एलईडी बल्ब होता है सभी के घर में, और इस तरीके से जब हम कुछ दिन तक यूज करते हैं क्या होता है इसमें ये कभी-कभी ना बंद होता है और खुलने लगता है, तो हम सोचते हैं कि ये ख़राब हो गया है, फिर हम मार्केट से दूसरे बल्ब लाकर लगा लेते हैं, तो ये बहुत ही महंगा देता है और हमें पता नहीं होता है कि इसमें हुआ क्या है, क्योंकि हमें जानकारी इसके बारे में होता ही नहीं है कुछ। सीधे हम बल्ब ले आते हैं मार्केट से और फिर इस तरीके से लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें थोड़ा सा इसे क्या करना है, जैसे कि हम जब भी ये बंद और जलने लगे तो उस समय हमें खोल लेना है और खोलने के बाद हमें करना क्या है, इस तरीके से अच्छे से घिस लेना, घिसना है। जैसे ग्राइंडर है ना घर में, तो उस पर हल्के हल्के हमें घिसना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं, थोड़े थोड़े इस तरीके से घिसना है। इससे क्या होगा कि जैसे कि कभी-कभी बॉल में ना कार्बन लग जाता है, तो इसकी वजह से हमारे बल्ब जलने लगता है और फिर बुझने लगता है। और इस तरीके से हम यदि कर लेते हैं ग्राइंडर पर थोड़ा सा हल्का सा, तो इसका कार्बन जो है वो हट जाएगा और जब भी हम इसे फिर से हम यूज करेंगे, जलाएंगे, तो ये बहुत ही बढ़िया जलने लगता है। तो फ्रेंड्स, इसे आप ज़रूर कर कर देखना, ये बहुत ही अनोखी tips है जिसे हर कोई नहीं जानता है। और आज के बाद तो आप बल्ब को इस तरीके से चेंज नहीं करेंगे, पहले इस तरीके से करने के बाद चेक करेंगे, जब ये अंदर से ख़राब हो जाएगा तभी नहीं जलेगा, ठीक है। और यहाँ पे ले लेती हूँ जैसे कि हमारे मिक्सी जार। मिक्सी जार में हमारे क्या होता है, इस तरीके से जब भी हम इसको यूज करते हैं तो ये मिक्सी जार मंगाते हैं मार्केट से, तो ये बहुत ही अच्छे से चलता भी है और मसाले भी मेन होता है। तो हर घर में तो मिक्सी होता ही है, और जब ये कुछ हो जाता है तो बहुत ही मुश्किल होता है मसाला तैयार करने में, क्योंकि मसाले हमारे घर में तो डेली ही यूज होते हैं और इसके बिना तो चलता भी नहीं है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है, जैसे कि कभी-कभी हमारे मिक्सी जार जो है वो टाइट हो जाता है इसका ब्लेड, इसके कारण से हमारा ये चलने नहीं लगता है। तो हमें उस सीज़न में क्या करना चाहिए, थोड़ा सा हमें लेना चाहिए सरसों का तेल। तो हाँ फ्रेंड्स, सरसों का तेल ही लेना चाहिए, क्योंकि सरसों का तेल में ना बहुत ही ये थोड़े से डालेंगे, दो तीन बूंद डाले हैं, ज़्यादा नहीं। और इसको थोड़ा देर के लिए पाँच मिनट के लिए इस तरीके से छोड़ देंगे अच्छे से लगाकर, ये बहुत ही अच्छे से चलने भी लगेगा और फिर ये ठीक भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स हमारा ये वीडियो आप लोग को tips कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें और लाइक भी करें। बेल बटन साइड में है फ्रेंड्स, उसे भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो डालें आप लोग के पास पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ।